Hello students, welcome back to my YouTube channel GAURAV CROOKS। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारहवीं के rajniti vigyan यानी political science के असाइनमेंट नंबर वन के बारे में। तो पूरा सॉल्यूशन इस वीडियो में देखेंगे। माह अगस्त के असाइनमेंट का rajniti vigyan का सॉल्यूशन है इस वीडियो में पूरा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो Telegram ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर लिंक ओपन ना हो तो GAURAV CROOKS लिख के सर्च कर सकते हैं Telegram पे, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। अगर नया है चैनल पे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और लगातार आपको असाइनमेंट्स जो हैं वो मिलते रहें। मैंने लगभग सारे सब्जेक्ट के असाइनमेंट जो है वो अपलोड कर दिए हैं, आप जाके देख सकते हैं। मैंने एक प्ले लिस्ट में सारे असाइनमेंट्स ऐड भी कर दिए हैं। पहला प्रश्न इस वीडियो में देख लेते हैं क्या है। गुट निरपेक्ष आंदोलन की तीसरी दुनिया के देशों में तीसरे विकल्प के रूप में समझा। जब शीत युद्ध अपने शिखर पर था तब इस विकल्प ने दूसरी तीसरी दुनिया के देशों के विकास में कैसे मदद पहुंचाई? उत्तर है, गुट निरपेक्ष आंदोलन को तीसरी दुनिया के देशों में तीसरी विकल्प के रूप में समझा गया। इस आंदोलन ने तीसरी दुनिया के देशों के विकास में निम्न प्रकार से मदद की। पहला है अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में वृद्धि। गुट निरपेक्ष देशों ने आपसी झगड़ों को पारस्परिक सहमति से सुलझाने के प्रयास किए और महाशक्तियों को भी इस आधार पर कार्य करने के लिए प्रेरित किया। इससे अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की भावना को बल मिला। दूसरा पॉइंट है शीत युद्ध को गर्म युद्ध में बदलने से रोकना। इन देशों ने दोनों महाशक्तियों के मनों में व्याप्त अविश्वास की भावना को दूर करने के पूरे प्रयास किए। इससे अंतर्राष्ट्रीय शांति की संभावनाएं प्रबल हो गई और शीत युद्ध गर्म युद्ध में तब्दील होने से बच गया। तीसरा पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों को का टालना। गुट निरपेक्ष देशों ने अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से हल करने के लिए सहयोग दिया। इससे गतिरोध का कम हुआ और संघर्ष टल गया। चौथा पॉइंट है निशस्त्रीकरण को निशस्त्रीकरण को बढ़ावा। इन देशों ने अपने सम्मेलनों में बार बार परमाणु प्रसार तथा शस्त्रों को नष्ट करने के प्रति अपनी वचनबद्धता को दोहराया। इस प्रकार कहा जा सकता है कि गुट गुट निरपेक्ष
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए ये व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे Maths का सवाल हो या Physics, Chemistry, Biology का, आपके हर क्वेश्चन, हर Doubt का सॉल्यूशन मिलेगा आपको सीधे आपके व्हाट्सएप नंबर पे। बस अपने फ़ोन में व्हाट्सएप का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन करके जो भी आपका Doubt है उस क्वेश्चन की photo खींचिए और उसे crop करके send कर दीजिए और 5 second के अंदर आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। Class 6 to 12, IIT-JEE Mains, NEET, CBSE and other state boards सभी के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए Doubtnut के 8400400400 WhatsApp नंबर पर अपना Doubt send कीजिए और अपने सभी Doubt को out कीजिए।
देशों ने शीत युद्ध के तनावों को कम करके तीसरे विश्व युद्ध को की संभावनाओं को क्षीण किया है। प्रश्न नंबर दो है, महाशक्तियों को छोटे देशों के साथ सैनिक गुट बनाने की आवश्यकता क्यों नहीं है, क्यों पड़ी? कोई चार कारण लिखिए। उत्तर है, महाशक्तियों को छोटे देशों से के साथ सैनिक गुट बनाने की आवश्यकता निम्नलिखित कारणों से पड़ी।
पहला पॉइंट है, महाशक्तियाँ छोटे देशों के साथ सैन्य गठबंध इसलिए रख करती थी ताकि उन देशों से वे अपने हथियार और सेना का संचालन कर सकें। दूसरा पॉइंट है, महाशक्तियाँ छोटे देशों में सैनिक ठिकाने बनाकर दुश्मन देश की जासूसी करते थे। तीसरा पॉइंट है, छोटे छोटे देश सैन्य गठबंधन के अंतर्गत आने वाले सैनिकों को अपने देश में रखते थे, जिससे महाशक्तियों पर आर्थिक दबाव कम पड़ता था। चौथा पॉइंट है, महाशक्तियाँ छोटे देशों पर आसानी से अपना वर्चस्व कायम कर सकती थीं। प्रश्न तीन है, सोवियत संघ को महाशक्ति बनाने वाले कारकों को लिखिए। सोवियत संघ के महाशक्ति के रूप में उभरने के कारण। पॉइंट वन है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सोवियत संघ द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ प्रतिस्पर्धा करते हुए अभूतपूर्व प्रगति करना। दूसरा पॉइंट है, अमेरिका के साथ प्रतिस्पर्धा करते हुए हथियारों का निर्माण किया तथा औद्योगिक क्षेत्र में भी अभूतपूर्व विकास किया। तीसरा पॉइंट है, परमाणु शस्त्रों अस्त्रों का निर्माण हो या अनुसंधान, हर क्षेत्र में सोवियत संघ ने अमेरिका को टक्कर दी। चौथा पॉइंट है, अमेरिका के समक्ष दूरी दूसरी यदि कोई महाशक्ति थी तो वह सोवियत संघ ही थी। चौथा प्रश्न है, भारत जैसे देशों के लिए सोवियत संघ के विघटन के क्या परिणाम हुए? भारत जैसे देशों के लिए सोवियत संघ का विघटन के परिणाम भारत हेतु सोवियत संघ के विघटन में अग्रलिखित परिणाम हुए। पहला पॉइंट है, सोवियत संघ के विघटन के बाद भारत को यह आशा होने लगी थी कि अंतर्राष्ट्रीय तनाव एवं संघर्ष की संपत्ति हो जाएगी और हथियारों की दौड़ पर अंकुश लगेगा। दूसरा पॉइंट है, भारत जैसे देशों में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शक्तिशाली एवं महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्था मानने लगे। भारत में राजनीतिक रूप से उदारवादी लोकतंत्र को सभी देशों में श्रेष्ठ समझा। भारत की विदेश नीति में परिवर्तन आया। भारत ने सोवियत सोवियत से अलग हुए सभी गुण गणराज्यों से नए रूप में अपने संबंध स्थापित किए। पांचवा पॉइंट है, भारत रूस के लिए हथियारों का दूसरा सबसे बड़ा खरीदार देश है। रूस भारत की परमाणविक योजना के लिए भी महत्वपूर्ण है। फिर पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं के कालक्रम अनुसार लिखिए। नाटो की स्थापना, प्रथम विश्व युद्ध, हिरोशिमा और नागासाकी में परमाणु बम गिराना, पहला गुट निरपेक्ष सम्मेलन। इसका उत्तर देख सकते हैं, सबसे पहला होगा प्रथम विश्व युद्ध 1914, दूसरा हिरोशिमा तथा नागासाकी पर परमाणु 1945, नाटो की स्थापना उन्नीस सौ उनचास, पहला गट निरपेक्ष सम्मेलन उन्नीस सौ इकसठ। तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहीं पे खत्म होता है। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए असाइनमेंट के साथ।